सफलता जीवन में दो बार हासिल की जाती है, एक बार मन में और एक बार वास्तविक दुनिया में। neet एस्पिरेंट सेम टाइप का क्वेश्चन कर रहे हैं मेरे से बार बार। क्वेश्चन है कि neet का dresscode क्या होना चाहिए, और एक क्वेश्चन और है कि OMR sheet फिल करने का सही तरीका क्या है। दोनों वाजिब क्वेश्चन है और बच्चों के डाउट है, तो मैं आप आज आपके डाउट क्लियर कर देता हूँ। ध्यान से मेरी बात सुनते जाइएगा। सबसे पहले dresscode की बात कर लेते हैं। सारे बच्चे dresscode के बारे में सुनेंगे। फटाफट मैं आपको बोल के बता देता हूँ कि neet nta ने जो है, nta ने इंफॉर्मेशन बुलेटिन में क्या लिखा है कि dresscode कैसा होना चाहिए। Dresscode में हेवी क्लोथ्स नहीं होने चाहिए। हेवी क्लोथ्स का मतलब ये है कि जो भी सर्दियों में आप बड़े बड़े कोट पहनते हैं, कोट पैंट अगर आप पहनते हैं तो वो कोट पैंट या फिर हेवी क्लोथ्स जो कोट वगैरह है वो आप नहीं पहन के जा सकते हैं। तो उसकी जगह आप क्या पहन के जाए, तो आप वहां पे पहन के जाए टी शर्ट हो गई, टी शर्ट भी हाफ स्लीव्स की होनी चाहिए, फुल स्लीव्स वाली टी शर्ट नहीं चलेगी, और फुल स्लीव्स का शर्ट भी नहीं चलेगा, हाफ स्लीव्स का शर्ट आप पहन के जा सकते हैं। उसके बाद में क्या जींस पैंट पहन के जा सकते हो? जींस पैंट पहन के जा सकते हैं। मेरा ये मानना है कि आप नाइट ड्रेस पहन के चले जाएं, नाइट ड्रेस बेस्ट ड्रेस होगी neet के लिए। और उसके बाद में अगर आप किसी ट्रेडिशनल को फॉलो करते हैं, किसी भी ट्रेडिशन से आप किसी किसी रिलीजन से आते हैं, जैसे सिख लोग हैं वो पगड़ी लगा के जाते हैं और मुस्लिम लोगों में जो लड़कियां हैं वो बुर्का पहन के जाएगी। तो बुर्का अगर आप पहन के जा रहे हैं, पगड़ी आप लगा के जा रहे हैं, तो आप सेंटर पे प्लीज साढ़े बारह बजे से पहले पहुंच जाए। बारह तीस से पहले पहले आप पहुंच जाएंगे तो आपको अलाउ कर देंगे। वो किसी न किसी तरीके से आपका चेकअप करेंगे और फिर आपको अलाउ कर देंगे, उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। उसके बाद में जो स्लीपर आप पहन के जाएं, सिंपल स्लीपर, तो हाई हील्स आप नहीं पहन के जा सकते, लो हील्स वाली सैंडल पहन के जा सकते हैं, स्लीपर पहन के जा सकते हैं, जूते पहन के नहीं जा सकते, शूज अलाउ नहीं है, स्ट्रांगली शूज अलाउ नहीं है, शूज आपको पहन के नहीं जाने दिया जाएगा। उसके बाद में अपन बात करें कि और आप साथ में क्या क्या कैरी नहीं कर सकते, तो आप देखो बहुत सारी चीजें इसमें लिखी हुई है। जैसे मैं बोल देता हूँ प्लास्टिक की पाउच, कैलकुलेटर है, पेन है, स्केल है, राइटिंग पैड है, पेन ड्राइव है, इरेजर है, कैलकुलेटर है, लॉग टेबल है, इलेक्ट्रॉनिक आइटम है, कोई भी स्कैनर हो गया, ईयरफोन हो गया, मोबाइल फोन हो गया, ब्लूटूथ हो गया, माइक्रो फोन हो गया, पेपर हेल्थ बैंड हो गया, ये सारी चीजें आप कैरी नहीं कर सकते। उसके बाद में आप गूगल्स जो आ, अगर आप चश्मा लगाते हैं और आपको नंबर का चश्मा लगा हुआ तो वो आप पहन के जा सकते हैं, उसमें आपको कोई ना कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और बेल्ट आप नहीं लेके नहीं लगा के, केप आप नहीं लगा के जा सकते, और रिस्ट वॉच भी आप पहन के नहीं जाते, ब्रेसलेट, कैमरा, ये सब चीजें आप कैरी नहीं कर सकते। चश्मा आप लगा के जा सकते हैं अगर नंबर का चश्मा आपको लगा हुआ है तो। उसके बाद में लड़कियों के केस में स्पेशली ध्यान से सुनेंगी सारी लड़कियां, आपको कोई भी ऑर्नामेंट्स पहन के नहीं जाने, जैसे कान में बाली पहन के जाना है, नाक में कोई भी बाली पहन के जाना है, और हे, जो हेयर बैंड लगाते हैं आप प्लास्टिक का, वो भी आपको नहीं लगा के जाना है। कोई भी सिंपल हेयर बैंड जो, जो है ना बालों में रबड़ लगा के चली जाइएगा। उसके साथ में जितने भी ऑर्नामेंट्स है वो आपको पहन के नहीं जाना है। लड़कियां विशेष तौर से ये बात ध्यान रखें, है ना। और उसके साथ में आप पानी की बोतल जो है, पानी की बोतल अगर आप लेके जाना चाहे घर से तो आप ट्रांसपेरेंट पानी की बोतल लेके जाएं, अदरवाइज तो आपको पानी की बोतल वहां पे मिल जाएगी। पेन पेपर कुछ भी आइटम आपको कैरी नहीं करना है। पेन आपको वहां से nta से मिल जाएगा, पानी की बोतल आपको वहां से मिल जाएगी। आपको क्या लेके जाना है ये बात आप ध्यान से सुन लीजिएगा। आपको एडमिट कार्ड लेके जाना है, उसके ऊपर आपकी पासपोर्ट साइज फोटो चिपी होगी। दूसरे पेज पे आपको पोस्ट कार्ड साइज फोटो चिपी होगी, जिसकी साइज मैं आपको बोल के बता देता हूँ, जिसकी साइज है पासपोर्ट साइज की फोटो है जो उसकी साइज है 3.5 इंटू 4.5 सेंटीमीटर और पोस्ट कार्ड की साइज है 4 इंटू 6। ये आप साथ में लेके जाएं, है ना। और उसके बाद में आपका जो जाने का टाइम है, मतलब सेंटर पे एंट्री करने का जो टाइम है, वो टाइमिंग रहेगी आपकी 11 बजे से सेंटर ओपन हो जाएगा, तब से आप एंट्री मार सकते हैं और 1:30 बजे तक आपकी एंट्री है। 1:30 बजे बाद में आपको एंटर नहीं कराया जाएगा, तो आप सेंटर पे पहले ही पहुंच जाइएगा। मेरा ये मानना है कि 1 घंटे से पहले पहले आप सेंटर पे पहुंच जाना है। उसके बाद में अगर आप कोई, कोई भी सामान कैरी करते हैं, बैग लेके जाते हैं, मोबाइल फोन लेके जाते हैं और भी कुछ सामान आप कैरी करके लेके जाते हैं, तो ये आपकी जिम्मेदारी रहेगी कि बाहर कहाँ पे रखना है। सेंटर पे ऐसी फैसिलिटी आपको नहीं मिलेगी कि वहां पे आपका बैग, फोन ये सब जमा कर ले, तो बाहर कहीं पे भी किसी भी शॉप पे आप जमा करवा सकते हैं, जो कि सिंपल सी आप सारी, सारे लोगों को ध्यान होगा। अदरवाइज तो पेरेंट्स आपके साथ में जाएंगे तो वो आपके सामान का ध्यान रख लेंगे, तो इस, इसमें तो कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। पर pw कैंडिडेट्स है वो एडमिट कार्ड के साथ में आप एक pwd सर्टिफिकेट भी साथ में कैरी कर सकते हैं। और बाकी जो नॉर्मल लोग हैं वो कोई भी एक आइडेंटिटी जैसे आधार कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, जिसपे आपकी फोटो लगी है, वो आप साथ में कैरी कर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी चीज आपको कैरी नहीं करनी है। तो क्या ले जाना है आपको, पासपोर्ट ले, पासपोर्ट साइज फोटो लेके जानी है, पोस्ट कार्ड साइज फोटो लेके जानी है, और वो जो एडमिट कार्ड है फोटो पहले से लगा के लेके जानी है, और एक पासपोर्ट साइज फोटो आपको एक्स्ट्रा लेके जानी है स्पेयर में। इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं कैरी करना है। साथ में अब नेक्स्ट क्वेश्चन का मैं आंसर कर देता हूँ, OMR sheet फिल करने का सही तरीका क्या है। तो मेरा ये मानना है, देखो आप थ्रू आउट ईयर जितने भी एग्जाम देके आ रहे हैं, टेस्ट पेपर में आपने OMR sheet फिल करी होगी, तो जो भी तरीका आप शुरू से लगाते आ रहे हैं, जैसे कई बच्चे ऐसा करते हैं कि पूरे पेपर को पहले सोल्व कर लेते हैं, उसके बाद में वो 10 मिनट में OMR sheet फिल करने की अच्छे से प्रैक्टिस कर रखी है। तो यही तरीका रखिएगा यार, किसी दूसरे पर्सन के बोलने से आप अपना तरीका अब मत बदलिएगा, क्योंकि 10 मिनट में आपकी अच्छे से प्रैक्टिस हो रखी है पूरी साल में, तो आप वही तरीका रखिएगा। दूसरा, मोस्ट ऑफ बच्चे क्या तरीका लगाते हैं, मोस्ट ऑफ बच्चे तरीका लगाते हैं कि मैं सब्जेक्ट वाइज ओएमआर फिल करता हूं, जो तरीका मेरे को लगता है कि सबसे बेस्ट तरीका है कि आप पहले बायोलॉजी पूरी लगा लीजिएगा और फिर आप बायोलॉजी के सारे क्वेश्चन के बबल भर दीजिएगा। उसके बाद में केमिस्ट्री लगाना है, केमिस्ट्री लगाओ, फिजिक्स लगाना है, फिजिक्स लगाओ, जो भी आपने थ्रू आउट ईयर जो भी प्रैक्टिस करी है उसी हिसाब से आप सब्जेक्ट को सोल्व करते जाइएगा और पूरी तरीके से गोले भरते चली जाएगा। उसके बाद में अगर मैं बोलता हूं कि और इससे भी बढ़िया तरीका कोई है क्या, तो इससे बढ़िया तरीका ये है कि आप 30 क्वेश्चन 40 क्वेश्चन के बाद में भी आप ओएमआर फिल कर सकते हैं, 20 क्वेश्चन 30 क्वेश्चन के बाद में भी आप ओएमआर फिल कर सकते हैं। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है कि एक क्वेश्चन सोल्व किया फिर फिर बबल भर दिया, फिर सोल्व किया फिर बबल भर दिया, इसमें आपका बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा। तो ये तरीका कतई गलत हो जाएगा, लास्ट वाला तरीका। बाकी आप सब्जेक्ट वाइज अगर ओएमआर फिल करते हैं तो मेरे हिसाब से ये बेटर वे है। और अगर आपने कोई और तरीका जिसमें आप परफेक्ट हो चुके हैं वो तरीका अगर आप लगाते हैं, कई बच्चे बोलते हैं कि हम सर आधा पेपर फिल कर लेते हैं उसके बाद में ओएमआर शीट फिल करते हैं, मैं पहले राउंड का पेपर अटेम्प्ट करने के बाद में मैं ओएमआर फिल करता हूं और मैं इसमें कंफर्टेबल हूं, तो वही तरीका रखिएगा। किसी के बोलने के बेस पे आप अपना तरीका चेंज मत करिएगा, नहीं आप डिप्रेशन में जा सकते हैं ड्यूरिंग एग्जाम। तो एग्जाम के टाइम आपको एकदम कूल रहना है, एग्जाम सेंटर से पहले भी आपकी किसी से बहस नहीं होनी चाहिए। ये सारी बातें आप ध्यान रखिएगा, अपने दिमाग को कूल रखिएगा, खुद को कूल रखिएगा और खुद को मोटिवेटेड रखिएगा। पेपर इस साल का बहुत इजी आने वाला है, इससे इजी पेपर आज तक नहीं आया है, ऐसा पेपर आने वाला है, तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। एनसीईआरटी बेस्ड पेपर आएगा, अगर आपने एनसीईआरटी को अच्छे से रिवाइज कर रखा है तो आप फोड़ने वाले हो, इसमें कोई डाउट नहीं है। अच्छे से रिवीजन करिएगा, लास्ट टाइम भी बहुत अच्छे से रिवीजन करते रहिएगा। कई बच्चे पूछेंगे कि सर मुझे कितनी देर सोना चाहिए? बेटा जितनी देर आपको नींद आती है उतनी देर ही सोना है, उससे ज्यादा नहीं सोना है, जबरदस्ती सोने की कोशिश नहीं करनी है, क्योंकि एग्जाम टाइम में किसी को नींद नहीं आती। तो जितना आप सो सको उतना सोना है। बाकी किसी के कहने पे ऐसा नहीं है कि मैंने एक, ए, एक दिन पहले पढ़ाई छोड़ देनी है, ऐसा बिल्कुल नहीं करना यार। आपका दिमाग हमेशा एक्टिव रहेगा, आपका दिमाग पहले से 2 से 5 बजे तक का प्रिपरेशन कर चुका है, बहुत दिनों से सेम टाइम की बात सुन चुका है, तो आपका दिमाग एक्टिव है, प्रो एक्टिव है पहले से। इसलिए आप, मैं तो कहता हूं अगर एक मिनट पहले भी अगर आप बुक पढ़ सकते हैं एग्जाम सेंटर में एंट्री करने से पहले तो भी पढ़िएगा, कोई डाउट नहीं है कि इससे आपको नुकसान होने वाला है, कोई नुकसान नहीं होने वाला। लेकिन आपको चीजें, नई चीजें, अ, अब नहीं सर्च करनी है, पुराने पेपर, पुराने क्वेश्चन, पुराने एनसीईआरटी के नोट्स वही देख के जाने हैं, नई चीजें ट्राई नहीं करनी है। पेपर बहुत ईजी जाने वाला है, सभी बच्चों का पेपर बहुत ईजी जाएगा, अच्छा रिजल्ट आएगा हमेशा। और आपकी मैं neet के लिए बोल देता हूँ all the best, thank you.